कभी तुम्हारे सर में दर्द हुआ है? क्या करते हो? मेडिसिन लेते होगे। कभी उस मेडिसिन का लेबल पढ़ा है गौर से? उस पर लिखा होता है take this medicine once a day, take this medicine twice a day, take this medicine as per the advice of your doctor. तुम उसे यूज करते हो, तुम्हें फायदा हो जाता है। लफ्ज क्या इस्तेमाल किया जाता है लेबल पे? टेक। इसी तरीके से काफी सारे फार्मास्यूटिकल ड्रग्स हैं, उन पे भी यही मेंशन होता है, take this drug once a day, take this drug as per the advice of your general physician. उन्हें भी तुम इस्तेमाल करते हो, तुम्हें फायदा हो जाता है, इंस्टेंट रिलीफ मिल जाता है। लफ्ज क्या इस्तेमाल किया जाता है लेबल पे? टेक। इसी तरीके से काफी सारे जो बॉडी बिल्डर्स हैं जो कि एनाबॉलिक स्टेरॉइड्स पे जाते हैं, उनका भी अगर आप कभी लेबल पढ़ें, उस पर लिखा होता है take one cycle, take cycle twice a week, etcetera etcetera. उन्हें भी इंस्टेंट रिजल्ट्स मिल जाते हैं। लफ्ज क्या इस्तेमाल किया जाता है? टेक। यानी कि जब जब हम लफ्ज टेक का इस्तेमाल करेंगे, इसका या तो मतलब है इंस्टेंट रिलीफ या फिर इंस्टेंट रिजल्ट्स। आजकल क्या हो रहा है, जो जो लोग fitness में हैं वो क्या बोलते फिर रहे हैं, I take my protein shake after workout, I take protein shake in the morning, I take protein bar all day long. या काफी सारे लोग सवाल करते हैं अक्सर, when to take protein shake, what is the best time to take protein shake. सबसे पहले तो आज हम ये चीज एस्टेब्लिश कर लें कि जो लफ्ज है protein shake, आखिर ये है क्या। अक्सर आपने supplements पे, प्रोटीन supplements पे ये लेबल दिया हुआ होता है, इसे पढ़ा होगा कि use this product as a food supplement only. यानी कि अगर आपके पास किसी टाइम अपना फूड, अपना मील प्रिपेयर करने का टाइम ना हो, तो आप इस प्रोडक्ट को, इस प्रोटीन सप्लीमेंट को, इस protein shake को as a food alternative use कर सकते हैं। यानी कि protein shakes are another source of food, it's a type of food. You can take food, आप फूड खा सकते हैं, you can drink food, आप फूड पी सकते हैं, but you can never ever take food. आप फूड टेक नहीं कर सकते, आप कभी protein shake टेक नहीं कर सकते। There is a difference between taking a protein shake and drinking a protein shake. Taking a protein shake का मतलब है कि आप इस माइंडसेट के साथ उस protein shake को यूज कर रहे हो कि आप इसे पियोगे, इंस्टेंटेनियसली आपको उसका फायदा होगा, आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। ड्रिंकिंग अ protein shake का मतलब होता है कि आप उसे जस्ट लाइक आप रेगुलर मील्स कंज्यूम कर रहे होते हो दिन भर में, जो कि डाइजेस्ट होने में टाइम लेती है, जिसके रिजल्ट्स आने में हफ्तों, महीनों और सालों लगते हैं।
आप में से कोई भी उठ के मुझे आके कह सकता है कि ठीक है, हमारा तो मतलब यही होता है कि टेकिंग हो या ड्रिंकिंग अ protein shake हो, we mean the same. Yes, अगर मैं लिंग्विस्टिक्स की बात करूं, लैंग्वेज की बात करूं, they both mean the same, but in fitness it's a different ball game. जो डिफरेंस है, the difference is in the mindset. जब आप कहते हैं take protein shake, it means आप इंस्टेंटेनियस रिजल्ट्स चाहते हैं। जब आप कहते हैं drink protein shake, it means आप इंतजार कर सकते हैं, you know the process. आप जानते हैं कि ये protein shake just like regular meals आप इंटेक करते हैं दिन में दो तीन चार बार, उसी की तरह का है, और ये आपको in the long run results definitely देगा, प्रोवाइडेड कि जो बाकी के प्रोटोकॉल्स हैं उन्हें आप पूरा कर रहे हैं, जैसे nutrition, training, rest, sleep. Supplement industry ने इस चीज का फायदा हम सबसे बहुत खूबी उठाया है। उन्होंने ये देखा कि जिस तरह इंस्टेंट लोगों को रिजल्ट्स मिलते हैं मेडिसिन खा के, टैबलेट्स खा के, फार्मास्यूटिकल ड्रग्स का इस्तेमाल करके, एनाबॉलिक स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल करके, और हर जगह लफ्ज इस्तेमाल होता है टेक, तो क्यों ना हम भी अपने इन सारे supplements में स्लोली एंड स्टेडिली लफ्ज यूज करें टेक, और आहिस्ता आहिस्ता करके लोगों के जहनों को प्रिपेयर करें कि when you take these protein shakes it will give you instant results. Thanks to the body builders, बड़े बड़े प्रो बॉडी बिल्डर्स को लाया जाता है, उन्हें डब्बे पकड़ा दिए जाते हैं। अब कोई भी आम आदमी, आप हम जैसा, हम उन्हें देखते हैं, पहले तो दो तीन मिनट हमें पता ही नहीं चलता कि भाई ये शख्स शुरू कहां से हो रहा है, खत्म कहां पे हो रहा है। बाय the time हम लोगों को रियलाइज होता है कि नहीं, हम इस दुनिया में मौजूद हैं, जो दूसरी चीज जिस पे हमारा ध्यान जाता है वो होता है वो डब्बा जो उसके हाथ में होता है। It's a simple human psychology कि आप उस प्रोटीन का जो डब्बा होता है उसी को अज्यूम कर लेते हो कि दैट डब्बा is the reason for that jack, for that monstrous physique. और उस डब्बे का कभी आप लेबल पढ़ें, उसमें भी यही लफ्ज इस्तेमाल होता है, take. Take this before workout, take this after workout, take this before bed, take this in the morning. तो ये जो लफ्ज है टेक, इसने लिटरली हम सबको टेक डाउन कर दिया है। अब वो जो आम आदमी है, जो आम शख्स है, जो ये सोचता है कि ये डब्बा ही सब कुछ है, अब उसके चाहे माँ बाप के पास पैसे हैं नहीं है, उसके भाई बहनों को सैलरी मिली है नहीं मिली, उसकी जेब में पैसा है नहीं है, दैट डब्बा is everything for them. And slowly and steadily इस सप्लीमेंट इंडस्ट्री ने हमारे जहनों में ये चीज उतार दी है कि ये जो supplements होते हैं, खासतौर पे जो protein shakes होते हैं, they are like some magical drinks जिन्हें आप पियेंगे और इंस्टेंटेनियसली आपको फायदा हो जाएगा और आपको उसके रिजल्ट्स दिखेंगे। और अगेन हम सब जानते हैं कि जो चीज आपके जहन में होती है वही चीज एग्जैक्टली आपकी जबान पे होती है। एज अ रिजल्ट हम लोग ये चीज एक्सेप्ट कर चुके हैं कि we take protein shakes.
तो आज के बाद से you don't take protein shakes, you drink protein shakes, you eat protein bars. Quality supplementation की जहां तक बात है, yes, quality supplementation can definitely play a vital role, considering कि वो जो सारे प्रोटोकॉल्स हैं, यानी कि रेस्ट, स्लीप, nutrition, ट्रेनिंग, आप उसे पूरा कर रहे हैं। यही वजह है कि इस वक्त आपकी स्क्रीन पे कुछ supplements के नाम मेंशन किए हैं। ये वो supplements हैं जो कि आगे चल के हमने रिव्यू करने हैं। अब इनमें से कौन सा प्रोटीन सप्लीमेंट पहले रिव्यू किया जाए, ये आज आपने मुझे बताना है। बट रिगार्डलेस, कोई भी सप्लीमेंट, कोई भी ब्रांड पहले रिव्यू हो या बाद में रिव्यू हो, at the end of the day कोई अगर आपसे पूछे when do you take your protein shake, आपने उन्हें जवाब देना है you don't take protein shake, you drink protein shake, you eat protein bars. Thanks very much.